नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज एक वीडियो बनाने जा रहे हैं कानूनी बिंदु पे। एक कमेंट में पूछा गया है यस के द्वारा कि सर सुनो ना, मेरे में दहेज का, मेरे के मेरे ऊपर दहेज का केस लगा है और मेरी पत्नी को मैं रखना चाहता हूँ, तो चार्ज लग गया है, अब क्या होगा? भाई आप एक तरीके से मुझे प्रोसीडिंग पूछ रहे हो, क्रिमिनल प्रोसीडिंग है, क्या होगा? चार्ज लग गया तो आपकी जो फाइल है वो प्रोसीडिंग में आ गई है। इससे पहले हम चर्चा करें इस विषय पर, आगे बढ़े इससे पहले एक छोटा सा निवेदन है, चैनल पर अगर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लो, साथ ही बेल आइकन भी अवश्य दबा लो ताकि आपको मिलते रहे मेरे प्रत्येक वीडियो की जानकारी। अब हम चर्चा करते हैं सबसे पहले एक मुकदमे की। किसी व्यक्ति के खिलाफ एक एफआईआर दर्ज हो जाती है, इन्वेस्टिगेशन होता है, चाहे वो किसी भी कैटेगरी का मुकदमा हो, फौजदारी है, क्रिमिनल है। तो यहाँ चार सौ अट्ठानवे की बात कर रहे हैं, चार सौ अट्ठानवे ए दहेज के संबंध में आता है, दहेज की डाउरी जो है मांग करना, डिमांड करना, उसके संबंध में आता है। तो यहाँ इनके खिलाफ चार्जशीट पेश हुई है, इन्वेस्टिगेशन किया पुलिस ने एफआईआर दर्ज होने के बाद, और दौरान इन्वेस्टिगेशन पुलिस ने उसके बाद में चालान पेश कर दिया, ये मामला मानते हुए कि हाँ इन्होंने दहेज की डिमांड करी है, तो इनका ये मामला है। अब कोर्ट में फाइल आने के बाद इनके ऊपर आरोप लग गए, चार्ज लग गया कि हाँ आपने ये ऐसा ऐसा अपराध किया है, आप क्या चाहते हैं, तो ये एविडेंस में फाइल चली गई है, साक्ष्य में। अब क्या होगा कि प्रोसिक्यूशन होता है, मतलब जैसे ए नाम का कोई व्यक्ति है, उसने मुकदमा किया है, तो अब मुकदमा जब कोर्ट में चालान आ जाता है तो प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट होता है, अभियोजन डिपार्टमेंट, वह उसको लीड करता है और साबित करता है, क्योंकि जितने भी विक्टिम होते हैं, परिवादी होते हैं ना, वो सारे प्रोसिक्यूशन देखेगा, तो वो इस मामले को प्रूव करने की कोशिश करेगा और एविडेंस में सबको बुलाएगा। पहले पीड़िता आएगी, जो परिवादियाँ हैं वो आएगी, फिर उसके माता पिता जिनको भी गवाह की लिस्ट में बनाया है गवाह, वो सारे कोर्ट में आएंगे, अपने अपने बयान देंगे, फिर वहाँ से कुछ चीज़ निकल के आती है और उसी के आधार पर भविष्य में जजमेंट होना है। तो ये प्रोसीडिंग इसमें होती है। दूसरी बात है कि आप कह रहे हो कि मैं मेरी वाइफ को रखना चाहता हूँ। देखिए आजकल यही मुकदमे है कोर्टों में, अगर मैं बात करूँ तो। अब इनमें थोड़ी समझाइश की आवश्यकता होती है, कहीं ना कहीं तीसरे व्यक्ति का रोल हो जाता है और मामला बिगड़ जाता है। समझाइश अगर आप रखना चाहते हैं तो मेरे ख्याल से आपको बात करनी चाहिए। एक बार आप उनके वकील से मिलिए, आपकी जो वाइफ हैं उनके कोई ना कोई वकील होंगे प्रोसिक्यूशन के अलावा। प्रोसिक्यूशन कई बार मैंने देखा है कि इनमें एडजस्टमेंट नहीं करवाएगा। अगर प्रोसिक्यूशन के अलावा किसी को वकील कर रखा है तो एक बार बात कीजिए, अगर बैठता है तो वहाँ से आप अपने अपने दोनों अपने वैवाहिक जीवन की पुनः स्थापना कर सकते हैं। अदरवाइज़ नहीं बैठता तो आपको सेक्शन 9 HMA Hindu विवाह अधिनियम के तहत याचिका पेश करनी चाहिए आपके जो भी आसपास कोर्ट है, एडीजे लेवल के, डीजे लेवल के, उनमें कि साहब मेरी ये पत्नी है, ऐसे ऐसे शादी हुई थी और मुझे वैवाहिक जीवन की स्थापना करनी है साहब, इन्हें एक तरीके से वो फिर कोर्ट में हाजिर होगी, अपना जवाब देगी, कोर्ट क्या पता राजीनामा वहाँ हो जाए आप लोगों के। तो एक ये प्रयास कर लो, आपको मेरे ख्याल से अगर साथ रखना चाहते हो दोनों जगह आपको प्रयास करना चाहिए, जहाँ चार सौ अट्ठानवे ए चल रहा है और जहाँ आप सेक्शन 9 लेके जा रहे हो, आपके पास ये लास्ट चारा है। अगर बैठ के हो जाता है तो शायद आपका परिवार वापस बस जाए, आप लोग एक जगह होकर वैवाहिक जीवन की स्थापना करने लग जाओ।
और दहेज के मामलों की प्रक्रिया भी यही है जो मैंने अभी आपको बताई है। अब इसमें जैसे ही एविडेंस कंप्लीट हो जाते हैं, एविडेंस कंप्लीट होने के बाद में उसमें जो भी एक्यूज्ड हैं, जैसे आपने पूछा तो आप पति हैं, पति चार सौ अठानवे में इसमें एक्यूज्ड होता है, यानी मुलजिम होता है, तो फिर उसके एविडेंस प्रोसिक्यूशन के कंप्लीट होने के बाद में बयान मुलजिम होते हैं, जिसमें वो कहता है कि साहब मेरे ऊपर जो आरोप लगे हैं ना मेरे ऊपर, वो सारे झूठे हैं, मुझे झूठा फंसाया गया है, यही उसका जवाब होता है। उसके बाद में कोर्ट उसमें कहता है कि आप कोई एविडेंस पेश करना चाहते हो, तो अमूमन कोई एविडेंस पेश नहीं करता, लेकिन अगर ठोस एविडेंस हैं तो साक्षी सफाई भी कहते हैं इसे, उसमें एविडेंस आप पेश कर दो, अपने अपने गवाह एग्जिबिट कराना चाहते हो गवाह भी ले आओ आप, जो भी डॉक्यूमेंट एग्जिबिट करवाना चाहते हो करवा दो। और उसके बाद आर्ग्यूमेंट में आती है, फाइनल आर्ग्यूमेंट होता है, और फिर कोर्ट ऑर्डर कर देता है आपके जिसके भी फेवर में हो, संदेह का लाभ देना है, डाउट ऑफ बेनिफिट या जो भी कोर्ट तय करे, फिर वो कोर्ट तय कर देता है। तो क्रिमिनल ट्रायल ये है, और दोनों मैंने पहलू पर चर्चा करी है आपकी। क्रिमिनल ट्रायल भी आपको पूरा समझाया कि ये ये ट्रायल का हिस्सा है, और इसके साथ साथ ये भी मैंने आपको बताया कि ये प्रोसेस आपको अपनानी चाहिए ताकि क्या पता आपके वैवाहिक जीवन की पुनर्स्थापना हो जाए। कोशिश करनी चाहिए। और ये वीडियो भी इसी उद्देश्य से बनाया गया है इस विषय के ऊपर, ताकि कोई और भी इस वीडियो को देखे, ऐसी ही समस्या हो तो उसे क्या करना चाहिए ये उसे पता हो। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।